बीसीसीआई को भी देखना चाहिए कि भाई ईशान किशन जैसे को आप स्टैंड बाई में रखते हैं तो अब तो वो तो प्रूफ किया अल्टीमेटली, वो पहले ये कर दिया रहता, अगर शुरू से उसको खिलाया जाता तो पहले भी करता वो।
बिहार क्रिकेट बोर्ड में ऐसे भ्रष्ट लोग भरे रहेंगे तो क्या ईशान किशन जैसे युवा बिहार से जाके इंटरनेशनल मैच खेल पाएंगे, दोहरा शतक लगा पाएंगे?
देखिए, ये तो मैं बोल रहा हूँ कि भविष्य को ख़त्म कर चुका है बच्चों का, और ऐसे लोग अध्यक्ष जिनको बैट पकड़ने तक नहीं आता है, दुर्भाग्य से वो अध्यक्ष हैं यहाँ पे। शकल से भी देखिएगा तो वो लाफिंग बुढ़ा टाइप लगते हैं देखने से, ना शकल है ना अकल है ना बैट पकड़ना आता, सिर्फ दलाली। कोई आईएएस अधिकारी हो, कोई आईपीएस हो, कोई नेता हो, उसका बेटा को पैसा ले करके खिला लेता है फट से ये, और एक्चुअल जो गरीब है, अच्छा खिलाड़ी है, उसको मौका नहीं देता है।
ईशान किशन, ईशान किशन हर एक जगह चर्चा का विषय ईशान किशन बने हुए हैं, क्योंकि 35 ओवर में दोहरा शतक बनाने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर ईशान किशन बन चुके हैं। भारतीय ही नहीं बल्कि वर्ल्ड में पहले क्रिकेटर बन चुके हैं जो कि दोहरा शतक 35 ओवर में बनाए हैं। और अभी हमारे साथ डॉक्टर संजीव कुमार हैं जो कि BCA खगड़िया क्रिकेट के अध्यक्ष हैं। सर, ईशान किशन 35 ओवर में दोहरा शतक लगा है, पहले क्या कहिएगा इस बार?
तब लाजवाब पारी उन्होंने खेला है और विश्व का इतिहास उन्होंने बनाया है। इसके लिए मैं समस्त बिहार वासियों की तरफ से, भारतवासियों की तरफ से मैं उनको धन्यवाद देता हूँ, शुभकामनाएं देता हूँ।
सर, ईशान किशन को पिछले दो मैचों में नहीं खिलाया गया था, बैठा के रख दिया गया था। आखिर ऐसा क्यों होता है बिहार के ही लोगों के साथ?
देखिए, ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण रहता है कि अक्सर बिहार के लोगों के टैलेंट को ही दबाया जाता है, चाहे बिहार में हो या बिहार के बाहर हो। बीसीसीआई के सेलेक्टर सेलेक्ट तो करते हैं, उनको स्टैंड बाई में रखते हैं। देखिए, एक मौका मिला ईशान किशन को, वो अपने आप को प्रूफ कर दिया कि वो क्या है। तो ये चीज़ तो समझने की बात है। देखिए, इसका दोष है पहले अपने आप में, हमें हमारे के अंदर कमजोरी है। बिहार क्रिकेट एसोसिएशन में भी ऐसा ही होता आया कि दूसरे स्टेट से ईशान किशन को खेलना पड़ा। हमारे क्रिकेट एसोसिएशन में बिहार में इतना भ्रष्टाचार है, यहाँ के अध्यक्ष हैं ये।
सर, जैसा कि आपने भ्रष्टाचार पे बात किया, तो अगर देखा जाए तो बिहार का एक लड़का झारखंड से खेलता है और इतना अच्छा प्रदर्शन करता है कि वर्ल्ड रिकॉर्ड कल के डेट में वो बनाता है, लेकिन बिहार के लोगों को मौका क्यों नहीं मिलता है? बिहार के लोग अपना क्रिकेट का जो एक्सपीरियंस है या फिर जो भी क्रिकेट खेलते हैं, निखार क्यों नहीं पाते हैं?
देखिए, ये ये एकदम आ, मैं आपको ज़मीनी हकीकत बताता हूँ क्या है स्थिति यहाँ पे।
शुरुआत होता है यहाँ के क्रिकेट एसोसिएशन के अयोग्य अध्यक्ष बने हुए हैं, गलत तरीके से बने हुए हैं, उन पे बिहार रजिस्ट्रेशन की तरफ से भी केस चल रहा है, प्लस जिन पे महिला ने भी रेप का केस दिल्ली में किया है, वैसे लोग अध्यक्ष हैं। और उनको कोई कुछ बोलता है तो लास्ट टाइम में दिखाया तो वो अमित शाह जी के साथ अपना फोटो दिखा देते हैं और भाजपा के हैं, बड़े दलाल बने हुए हैं, लाइजनर हैं। और ऐसे लोग अध्यक्ष जिनको बैट पकड़ने तक नहीं आता है, दुर्भाग्य से वो अध्यक्ष हैं यहाँ पे। शकल से भी देखिएगा तो वो लाफिंग बुढ़ा टाइप लगते हैं देखने से, ना शकल है ना अकल है ना बैट पकड़ना आता, सिर्फ दलाली।
तो मतलब इस अमित
तो इससे क्या मैं बता रहा हूँ, इससे क्या है, इससे क्या है कि जो एक्चुअल खिलाड़ी हैं वो वंचित रह जाते हैं, जो टैलेंट दब जाता है, जो पैसा दे के आता है, सेलेक्टर भी इन्हीं का रहता है, अपना जो आपको सीईओ इन्हीं का आदमी है, जो बोलेंगे वेबसाइट पे डालेगा, जो पैसा देगा 15-20% जेन्युइन खिलाड़ी को रखते हैं कि फंसे नहीं, और जो पैसा दे के आता है उसको मैक्सिमम रख लेते हैं 80%, और करोड़ों का इनकम है इनका महीने का, साल का, और इसी पे इनका पूरा जीवन व्यतीत हो रहा है। पूरा टीम इन लोग बना के एक कोकस सिंडिकेट बनाए हुए हैं क्रिकेट एसोसिएशन को। तो इससे क्या है कि जब यहीं पे टैलेंट आपका दब जा रहा है और बीसीसीआई के लोग जब समझ लिए कि भाई इन लोग में यूनिटी नहीं है, तो हम लोग बीसीसीआई के अगेंस्ट कैसे आवाज़ उठाएंगे? जब हम ही लोग गलत कर रहे हैं तो हमारे पास वो अधिकार ही नहीं है कि उनके
जो मतलब बिहार बोर्ड के अध्यक्ष है वही गलत है, तो फिर बीसीसीआई पे कैसे कोई
क्या कैसे उठाए। लेकिन एक्चुअल में बीसीसीआई को भी देखना चाहिए कि भाई ईशान किशन जैसे को आप स्टैंड बाई में रखते हैं तो अब तो वो तो प्रूफ किया अल्टीमेटली, वो पहले ये कर दिया रहता, अगर शुरू से उसको खिलाया जाता तो पहले भी करता वो लड़का।
सर क्या लगता है रोहित शर्मा अगर इंजर्ड नहीं होते तो क्या ईशान किशन को खिलाया जाता, या फिर रोहित शर्मा का इंजर्ड होना एक ईशान किशन के लिए सुनहरा मौका साबित हो गया?
देखिए, कहते हैं कि आप कितना भी गलत कीजिएगा तो भगवान भी देखते हैं कि भाई क्या अच्छा है क्या बुरा है। तो कि अगर रोहित शर्मा इंजर्ड नहीं होते तो फिर तीसरा मैच भी भारत हारता। ये जो सिस्टम चला आ रहा था हारने का, तो उस प्रक्रिया को ईशान किशन ने ही तोड़ा और एक तरह से वर्ल्ड रिकॉर्ड जो बनाया है तो हम लोग बहुत खुश हैं। एटलीस्ट अब तो आँख खुला बीसीसीआई के सेलेक्टर्स का भी जो है वहाँ पे, बीसीसीआई के सेक्रेटरी प्रेसिडेंट का, कि भाई इनको भी मौका देना चाहिए। तो मैं उनसे अभी भी आग्रह करता हूँ, अभी भी वक्त है, बिहार क्रिकेट एसोसिएशन के दलाल जो अध्यक्ष बने हुए हैं उनको अविलंब हटाएं। गलत तरीके से अध्यक्ष बने हुए, अध्यक्ष बने बनने के लिए एक नियम होता है कि आप या तो क्रिकेट के आप किसी क्लब के सेक्रेटरी हो, इनफैक्ट जो 5 पोस्ट रहता है जिला में, प्रेसिडेंट का, सेक्रेटरी का, ज्वाइंट सेक्रेटरी का, ट्रेजरर का, ये सब जो रहता है वो सब का ये कुछ भी नहीं है तब अध्यक्ष बना दिया गया है इनको, तो इसमें इनको, इनको कार्रवाई होना चाहिए।
सर मतलब कहने का मतलब ये है कि बिहार क्रिकेट बोर्ड के दो जो अध्यक्ष हैं उनकी वजह से बिहार के युवाओं का कहीं ना कहीं फ्यूचर जो है अंधकार में जा रहा है।
युवाओं का फ्यूचर अंधकार में ही नहीं जा रहा है, मतलब ये बर्बाद हो गया है और आगे भी बर्बाद हो रहा है।
जो इनके खिलाफ बोलता है उनको लोभ लालच का ये दे देते हैं, भाई तुमको हम सेलेक्टर बना देंगे, तुमको हम लीगल एडवाइज़र बना देंगे, तुमको इतना पैसा देंगे, सबको ठग करके दलाली करके ये बैठा हुआ है ये। तो ऐसा आदमी पे तो कानूनी कार्रवाई होना चाहिए। और आप जल्द ही देखिएगा ये जेल भी जाने वाला है, तब क्या मुंह दिखाएंगे।
अच्छा
बहुत सारा आरोप में इन पे गठित है और उसके बाद मैं आपको बुला के इंटरव्यू दूंगा।
सर, आप, आप भी क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष सदस्य हैं और अध्यक्ष के बारे में ऐसा बोले तो आप उनके अंडर में जब काम करते हैं तो एक प्रेशर का सामना नहीं करना पड़ता कि हाँ अच्छे होते हुए खिलाड़ी को उसको रिजेक्ट करना पड़ता होगा या फिर ऐसी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ता होगा?
ये तो करना ही पड़ रहा है, लेकिन मैं इस ऐसे चोर चिरकुट के अंदर में मैं काम नहीं कर सकता हूँ। उसीलिए तो मैं खुल के बोल रहा हूँ। बाकी लोगों को ये दबा देता है, कंफ्यूज कर देता है, लालच दे देता है। तो मैं ऐसे ऐसे लोगों से, मैं क्या ऐसे ऐसे दलालों को मैं पचास बार खरीद के ना सौ बार फ्री में दान कर दूं, तो ये मुझे नहीं खरीद सकते हैं, ना मुझे ये गुमराह कर सकते हैं। मैं खुल के इनका विरोध कर रहा हूँ क्योंकि युवाओं का लाइफ इन्होंने बर्बाद कर दिया है। और मैं खगड़िया डिस्ट्रिक्ट की बात करता हूँ, ये गलत अधिक मतलब पूरे बिहार में गलत गलत आधार कार्ड बना करके जो नेपाल से उनको इंडिया का आधार कार्ड बना कर खिलवा रहे हैं।
सर, एक ईशान किशन है जो बांग्लादेश के साथ जो क्रिकेट में अच्छा प्रदर्शन करते हैं, दोहरा शतक लगाते हैं, वही अगर बिहार और गोवा का रणजी हुआ जिसमें बिहार की आबादी तकरीबन बारह करोड़ है और वहीं गोवा की अगर आबादी का माने तो तकरीबन अठारह लाख है, उसमें भी बिहार हार के आ गया।
हाँ। तो इसी से तो साफ पता चल रहा है ना कि आप देखिए कि सिलेक्शन ही टीम का गलत हो रहा है। पैसे पे खिला खिलाते हैं और कोई आईएएस अधिकारी हो, कोई आईपीएस हो, कोई नेता हो, उसका बेटा को पैसा ले करके खिला लेता है फट से ये, और एक्चुअल जो गरीब है, अच्छा खिलाड़ी है, उसको मौका नहीं देता है। हमारे खगड़िया में भी ऐसा होता है, हम लोग के प्रेशर पे वो, हम लोग बोलते हैं अच्छा खिलाड़ी है, देखिए परफॉर्मेंस देके यहाँ टीम में आता है। बहुत लोग ऐसे खिलाड़ी हैं, लेकिन यहाँ पे आकर के फिर जो पैसा देता है बस उसका हो जाता है सिलेक्शन।
सर, जैसा कि आपने पैसे का जिक्र किया तो कितने पे खिलाड़ियों का पैसे पे सिलेक्शन होता है, कितना उसके लिए क्या अमाउंट फिक्स है?
देखिए ये तिवारी बाबा जो है, दलाल है राकेश तिवारी, इसका अलग अलग फिक्स है। कुछ को क्या करता है ये, इसका सिस्टम ऑफ मोडस ऑपरेंडी है कि कोई इसका खिलाफ कर रहा है तो बोल देता है भाई तुम चलो, तुम जो पैसा लो एक खिलाड़ी तुम्हारे तरफ से रहेगा टीम में, मुश्ताक अली में चाहे रणजी में, तो भाई वो बीस पच्चीस लाख में वो ले लिया, वो खुश हो गया, भाई मेरा एक खिलाड़ी आ गया। उसी तरह ये खुद भी डील करता है, तीस से पचास लाख रुपया का इसका एवरेज रहता है रणजी के टीम में लेने का, मुश्ताक अली में, इसी रेंज पे ये काम करता है खिलाड़ियों से।
तो, तो क्या लगता है जब तक क्रिकेट बिहार क्रिकेट बोर्ड में ऐसे भ्रष्ट लोग भरे रहेंगे तो क्या ईशान किशन जैसे युवा बिहार से जाके इंटरनेशनल मैच खेल पाएंगे, दोहरा शतक लगा पाएंगे?
देखिए ये तो मैं बोल रहा हूँ कि भविष्य को ख़त्म कर चुका है बच्चों का, खिलाड़ियों का, जो अच्छे खिलाड़ी हैं उनका भविष्य ख़त्म कर दिया है। तो इसका भविष्य मैं ख़त्म करूंगा, मैं ये वचनबद्ध हूँ इसको ख़त्म करने के लिए, क्योंकि ये बिहार के टैलेंट के साथ खिलवाड़ कर रहा है। और मैं क्रिकेट से जुड़ा हुआ हूँ, बचपन से क्रिकेट खेलता था, लगाव है, मैं एमएलए भी हूँ, मैं डॉक्टर भी हूँ और अभी भी जब भी हमारे क्षेत्र में जहाँ क्रिकेट मैच होता है, युवाओं को प्रोत्साहन की बात होती है, तो मैं हर वक्त उनके प्रोत्साहन में, उनके मैच के उद्घाटन में जाता हूँ। अक्सर मुझे स्टेडियम भी मैं अपने स्तर पे बनवा रहा हूँ वहाँ पे, लेकिन ऐसे भ्रष्टाचारियों को क्रिकेट से मुक्ति दिलाना अति आवश्यक है। मैं सभी लोगों से, युवाओं से आग्रह करता हूं, एकजुट होएं और इसके विरोध में प्रदर्शन करें, इसका घेराव करें और इस पे कानूनी कार्रवाई हो।
मतलब बिहार, बिहार में क्रिकेट बोर्ड आने का कोई फायदा युवाओं को नहीं मिल रहा है।
फायदा क्या होगा? ये तो बिकाऊ बोर्ड हो गया है ये।
अच्छा, मतलब बिहार में क्रिकेट बोर्ड नहीं बल्कि बिकाऊ बोर्ड है।
डेफिनेटली ये बेच चुका है, ये क्रिकेट एसोसिएशन को बिहार में ये बेच चुका है। बात बात पर मुझे दिखाता है कि जय शाह का फोन आ रहा है, कभी कहता है कि अमित शाह जी फोन किए हैं।
मतलब अमित शाह के फोन से, अमित शाह के फोटो साथ रहने की वजह से बिहार के जितने भी क्रिकेट के प्लेयर हैं, अच्छे खिलाड़ी हैं, उनका भविष्य कहीं ना कहीं चौपट हो गया।
कुछ आईएएस, कुछ आईपीएस, कुछ जजेस, इनका फोटो खिंचा लेता है, बिना बुलाए फंक्शन में चला जाता है और लोगों को फिर गुमराह करता है। और मुझे विश्वास है कानून में और जेन्युइन पदाधिकारी जो सही से इन्वेस्टिगेशन करेंगे तो जेल जाना तय है इसका।
ईशान किशन के बारे में सर क्या कुछ कहना चाहिएगा? इतिहास रच चुके हैं, एक नया इतिहास बिहार के लिए भी है और ईशान किशन के लिए भी है।
देखिए, ईशान किशन को मैं दिल से धन्यवाद देता हूं। मैं बिहार का ही नहीं कहूँगा, उन्होंने भारत का नाम रोशन किया है पूरे दुनिया में और मेरी शुभकामनाएं हैं आगे भी ऐसा फिर नया कोई वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए, हमें इसका उम्मीद है।
तो हमारे साथ डॉक्टर संजीव कुमार थे, जिनका तमाम बिहार के युवाओं से ये वादा है कि आने वाले दिन में बिहार क्रिकेट बोर्ड में कोई भ्रष्टाचार नहीं होगा, धांधली नहीं होगा, पैसे पे क्रिकेटर नहीं फिक्स किए जाएंगे, पैसे पे प्लेयर्स नहीं आएंगे, जो भी होगा क्लियर होगा, जिसमें टैलेंट होगा उसे खेलने का मौका मिलेगा और जिसमें टैलेंट नहीं होगा वो अपने घर को जाएंगे। जो अभी बिहार क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष हैं राकेश तिवारी, उन्हों, उन पे इन्होंने जम के आरोप भी लगाया है। इनका साफ तौर पे कहना है कि वो भ्रष्ट है, वो भ्रष्टाचार करते हैं और पैसे पे प्लेयर्स का सिलेक्शन करते हैं। उन्हें क्रिकेट का नॉलेज नहीं है, लेकिन फिर भी क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष बन के बैठे हैं। तो डॉक्टर संजीव कुमार का यही प्रयास है कि बिहार से जितना जल्द हो सकता है क्रिकेट बोर्ड में जो भ्रष्टाचार भरा हुआ है उसे ख़त्म करके बिहार के युवाओं का भविष्य उज्जवल करने का। आइए खबरों के लिए बने रहें sach tak news के साथ। जय हिंद।